गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में डेली, आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी में lucent, ठीक है फ्रेंड्स। जो देखो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक शेयर और बेल आइकन को दबाना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जो भी फ्रेंड्स आपके दोस्त हों, रिलेटिव हों, जो भी मतलब पढ़ाई करते हो UP, UP, UPSSC, UP police या यूपी लेखपाल की जो जगह आ रही हैं, मतलब लेख, लेखपाल की जगह आ रही हैं, और भी यूपी में स्टेनो, असिस्टेंट स्टेनो, ठीक है, इन लोगों की जो भी पढ़ाई कर रहे हैं, और भी जो मतलब और सी जगह आ रही हैं, बहुत सारी जगह एसएससी, एमटीएस, सब में देखो डी, सब में देखो lucent के बारे में पच्चीस नंबर, पच्चीस नहीं तो दस नंबर पंद्रह नंबर का आता है, ठीक है, सब लोगों को ये चीज़ पता है, ठीक है। अगर आप लोग lucent के साथ मतलब भाग पढ़ेंगे तो मेरे को लगता है कि कुछ उसमें से फंस जाए आपका, ठीक है, क्योंकि अगर ज़्यादा की बोलो तो लोग कहते हैं नहीं इतना नहीं फंसेगा, इसलिए कहते थोड़ा बहुत मतलब थोड़ा बहुत भी फंस जाए तो ये रहेगा कि वीडियो सही रहे, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे lucent का भाग बीस, lucent के भाग बीस पढ़ेंगे इसमें हम। आप पढ़ रहे हैं पावर पॉइंट स्टडी, ठीक है। lucent के भाग बीस में पढ़ेंगे पारसी धर्म, कौन सा? पारसी धर्म, पारसी धर्म, ठीक है, पारसी धर्म, ठीक है, ठीक है। क्या हुआ था इनके द्वारा पारसी धर्म में कुछ ज़्यादा नहीं पढ़ना है, इसके बाद इनके बारे में पढ़ना है, ठीक है। इन्होंने पारसी धर्म के पैगंबर, ठीक है, इनके संस्थापक कौन थे? संस्थापक किसके? पारसी के क्या थे? संस्थापक कौन थे, इस चीज को बताना है, ठीक है। पारसी धर्म के संस्थापक कौन थे? इसके संस्थापक थे जर, जरथुस्त्री, जरथुस्त्री इसके क्या थे? संस्थापक थे। ये कौन थे? एक ये ईरानी थे, ईरानी, ठीक है, क्या थे जी? एक ईरानी थे। इनका क्या था? इनका एक ग्रंथ था। इन्होंने किस, इन्होंने क्या किया था? पारसी धर्म में किस जायुष्टि थे, जो कि ये क्या थे? ईरानी थे, ठीक है। इन्होंने क्या किया था? इन्होंने, इन्होंने, इन्होंने क्या किया था?
जेंदा, ठीक है, जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ से, जेंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ से क्या किया था इन्होंने? शिक्षा ली। शिक्षा ली किसने ली? इसके संस्थापक जयुष्ट्री जरथुष्ट्री, ठीक है, जरथुष्ट्री ने इसके क्या ली? इसकी वो ली, ठीक है, क्या ली? इसकी ग्रंथ से शिक्षा ली। और इन्होंने इन्होंने क्या पारसी धर्म के ये अनुयायी बन गए, ठीक है, क्या बन गए? पारसी धर्म के क्या बन गए ये? अनुयायी, पारसी धर्म के अनुयायी बन गए। मतलब एक तरीके से इन्होंने पारसी धर्म के क्या बन गए? अनुयायी, मतलब एक तरीके से अपना धर्म डेवलप कर लिया। इसमें एक ईश्वर है, क्या है? एक ईश्वर, जिसको क्या कहा गया? जिसको कहा गया अहूर, ठीक है। इसमें क्या है? एक ईश्वर है जिसको अहूर नाम से जाना गया। पारसी धर्म में अहूर नाम से किसको? ईश्वर को जाना गया। इसके पहले इस, इसके संस्थापक थे जरथुष्टी, जरथुष्टी ट्री, ठीक है, जो क्या थे? एक ईरानी थे, ठीक है, जो कि क्या थे? एक ईरानी थे, ईरानी थे, ठीक है। इन्होंने क्या किया था? जिंदा, ठीक है, नामक जिंदा अवेस्ता नामक ग्रंथ की ग्रंथ से क्या ली थी इन्होंने? शिक्षा ली थी, जिस, जिसके बाद इन्होंने क्या किया? पारसी धर्म को अपनाया। इस, इसी धर्म में इन्होंने इन्होंने बताया कि एक एक ही ईश्वर है जिसका नाम क्या हो? अहूर, अहूर इसको नाम बनाया, ठीक है। इन्होंने बताया कि पारसी धर्म के अनुयायी, कौन से? पारसी धर्म के अनुयायी मतलब अपनाने वाले अनुयायी, ठीक है, क्या करेंगे? अग्नि पूजक, अग्नि पूजक क्या करेंगे? एक अग्नि पूजक कहा गया, ठीक है, एक अग्नि पूजक कहा गया। इनको क्या कहा गया? एक अग्नि पूजक कहा गया। पारसी धर्म के अनुयायी को क्या गया? एक अग्नि पूजक कहा गया, ठीक है, ठीक है। इस ग्रंथ की मूल शिक्षा, ठीक है, इसकी मूल शिक्षा, इसकी मूल शिक्षा में क्या है? इसकी मूल शिक्षा में है सूत, ठीक है, सूत सद विचार, सूद सद विचार, सदवचन, सद वचन और क्या क्या सदकार, ठीक है, सद कार्य, इस चीज़ की शिक्षा ली गई, ठीक है। देखो जपार्स धर्म के बारे में कुछ ज़्यादा नहीं है, इसमें दो चार पाँच मिनट के बारे में ही है, ठीक है। इसके बाद हम क्या पढ़ेंगे, इसके बाद हम पढ़ेंगे मुगल काल का उदय। मतलब एक तरीके से ये वीडियो का लास्ट पॉइंट है। बीस पार्ट में आपको Lucent का जो मतलब एंशियंट टाइम था, मतलब एक तरीके से धर्मों के बारे में और भी जो मतलब एंशियंट टाइम था उसके बारे में सबको समझा दिएगा। इक्कीस पार्ट से क्या होगा, मुगल काल का उदय, ठीक है। क्या होगा, मुगल साम्राज्य का उदय, मुगल साम्राज्य का नहीं, सॉरी गलत बोल गया, मुगल साम्राज्य का उदय नहीं, सॉरी मगध राज का उदय, ठीक है। किसका, मगध राज का उदय, ठीक है। मगध राज के उदय के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद ही क्या हुआ था, मगध राज का उदय, मतलब इसके बाद जो पॉइंट है उसके बारे में हम पढ़ेंगे, किसके बारे में, मगध राज का उदय। फ्रेंड्स वीडियो को लाइक और शेयर करना पर पा, पारसी धर्म के बारे में सिर्फ इतना ही था, इससे ज़्यादा कंटेंट कहीं पे भी नहीं मिला मेरे को, ठीक है। और अगर आप लोगों को मिले तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। Thank you friends.